प्रदेश में गौसेवा आयो का बजट लाखों से करोडों में पहुंच गया है लाखों करोडों रुपे सडकों को लावारिस पश्यों से मुक्त कराने पर खर्च भी कर दी गए है पर बावजूद इसके सडकों पर लावारिस गोवश की संख्या लगातार बढ़ रही है लावारिस गोवश वहनों के साथ पैदल रहागीरों के लिए भी मुसीबत बने हुए है वही सडक किनारे खुले नाले लावारिस गोवश की जान के दुश्मन बन गये है 26 जनवरी 2019 तक प्रदेश की सड़कों को लावारिस पश्यों से मुक्त कराना था कागजों में शायद सरकार सड़कों को लावारिस पश्यों से मुक्त करा चुकी है लेकिन हकीकत ये है कि सड़कों पर आज भी लावारिस गौवंश बदहाली में है गाए और गीता का गुणगान करने वाली भाजपा सरकार सडकों पर लावारिस घूम रहे गौवंश की बधाली से आंखे मूंदे बैठी है कुड़े के धेर, सडकों और गलियों पर लावारिस गौवंश का डेरा जमा रहता है खुले और गहरे नालों में गौवंश गिर कर खायल हो रहे है लेकिन ना तो सरकार को और ना ही स्थानिय प्रशासन को लावारिस गौवंश की चिंता है बहदुरगड में वेस्जुआ ड्रोन पर बन रहे नाले में लगतार दो दिन में दो गौवंश गिर चुके है रहो तक दिली रोड पर भी खुले और गहरे नाले में गौवंश गिर कर खायल हो चुके है गौवखतों ने नालों में गिरे गौवंश को तो जेसी भी की सहायता से बाहर निकाल दिया लेकिन जिस प्रशासन को सड़क से गौवंश को हटा कर गौशालाओं में भेजने का जिम्मा है वो प्रशासन अपनी आँखे बंद किये बैठा है गौवखतों में भी इसके लिए काफी रोश है सड़कों पर बढ़ते लावारिस पश्यों की समस्या केवल बहादर गड़की नहीं बलकि प्रदेश के हर शहर और हर जिले में लाखों गौवंश लावारिस हालत में सड़कों पर है साल 2017 फिर 2018 और उसके बाद 26 जनवरी 2019 तक हर सड़क हर शहर हर गली मुहले को लावारिस पश्यों से मुक्त कराने की हैडलाइन तै की गई चंडिगड में बैठे सरकार के उच अधिकारियों ने अपने मताहत अधिकारियों को सक्त इदायत दी लाखो क्रोड रुपे सड़कों से लावारिस पश्यों को हटाने पर खर्च कर दिये लेकिन ये सड़क और इन पर खड़े ये लावारिस गौवंश सरकार के दावों की पोल खोल रहे है आम लोगों ने सरकार से मांग की है किस दिशा मिठ हो उसका दम उठाए लावारिस गौवंश का गौशालाओं तक भिजवाए गौशालाओं में इनके खाने पीने का प्रबंद किया जाए ताकि ये वापे सड़कों पर ना आ सके भाजपसरकार ने गौशेवा आयू का गठन सरक्षन के लिए किया था बजट जो पहले लाख हुआ करता था अब करोडों में है पर अब जरूरत का अगजी रन नीतियों से बाहर निकल कर हकीकत की सड़क पर काम करने की है ताकि लावाइस गौवंश की सही देखबाल हो सक बाहदुरगर से प्रदीब धनकर की रिपोर्ट कारी नहीं आया बाड़ ना फारेप्रेट का नमर बलता फरीदाबाद भागाबाद रूट उपल लिए फारेप्रेट हमने फोन करे था एक सो एक पाय और किते मिल्या ना को आया वहाँ आपके मांग यह वाई के दिए परसासन थोड़ा इसके पर ती थोड़ा सालु पर न प्रिए बाईया अचोट लग्गी तती बिलकुल हाथ पैर तड़ वाली है पर यह अबूलैंस अले दरफ आपन करया अबूलैंस अले आनी आया गौव शाला अले दरफ लुका देबलावाबाई बाई परेशान करें यह कुछ आले आरे दिमान सारी बताओं आप इन गूशाला ने खूम मदद करी पर बाई इन के लिए भी वो समानों लेबल करवाओ सरकार तो यह साथ वाला ने मदद करें आप बोलनुगा बाई गलत रीवल लगा और बाई हम ने सारे बाईयान मिलका ज आप देखोगे कि जंगहें जंगहें साथ जहां भी आप नजर डालोगे रुस अड़क पर लावारिस पसू बैठे रहते हैं कई बार इन गोवन्स के कारण जो है आजसे भी हो चुके है लाइन पार में भी चोट लग चुकी है एक दो की बलके मोत भी हो चुकी है मगर इस और कोई ध्यान नहीं दिया जा रहा है पहले भी गोदन सिवा समीती है उनके द्वारा भी बार-बार में सरकार से गोहार भी लगाई गई थी इनके लिए डाइट का और इनके जो उसके लिए गोसाला की विवस्ता की जाए मगर अभी तक इस सम्मन में अभी तक को और इस पशू है यह आपे घूम रहे हैं जिनके वैसे हाद से हो रहे हैं रोड पे परसाशन को इनके लिए कुछ करना चीए जिससे कि देखो पशू भी गायल हो रहे हैं लोगों को भी चोट लग रही है तो कुस तो वैवस्ता होनी चे को नंदी शाला इनके लिए खोली जाए प्रसाशन खुछ तो इनके वारे में करें हैं कि अधिकारियों को हमने तो कया लोग ने पारशयद वगण को बताया हमने वह करते हैं छिकायते तो अधिकारीयों ने संग्यान में तो लाया गया है उनको पता ही है किस तरिके ही औरוס ही हाप तो कम से कम कुछ से ग़र और करना चीमें के बारे में